जन्मदिन के मौके पर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी odisha दौरे पर हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने इस यात्रा के दौरान राज्य की महिलाओं को एक नई सौगात दी। पीएम ने राज्य सरकार की सामाजिक कल्याण योजना subhadra yojana को हरी झंडी दिखाई। जानते हैं इस योजना के लिए सरकार ने क्या रूपरेखा तैयार की है। इस योजना के तहत प्रदेश की महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के उद्देश्य से हर साल 2 किस्त में 10,000 रुपये सालाना दिए जाएंगे। यह आर्थिक सहायता 5 साल तक दी जाएगी। odisha सरकार subhadra yojana के तहत प्रदेश की महिलाओं को साल में 2 बार 5-5 हजार रुपए देगी। पैसा सीधे महिलाओं के अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। रुपए निकालने के लिए सरकार बकायदा Debit Card भी मुहैया करवाएगी। इस योजना के तहत ग्राम पंचायत और शहरी निकाय में जो महिलाएं सबसे ज्यादा डिजिटल लेन देन करेंगी, उनमें से 100 महिलाओं को सरकार एक्स्ट्रा 500 रुपए देगी। इस योजना का लाभ लेने के लिए सरकार ने कुछ नियम भी बनाए हैं, जिनके अनुसार subhadra yojana का लाभ 21 से 60 साल की महिलाओं को मिलेगा। चूंकि यह योजना odisha सरकार की है, इसलिए आवेदन करने वाली महिला odisha राज्य की निवासी होनी चाहिए। यह राशि 5 साल तक राखी पूर्णिमा और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर दी जाएगी। अगर कोई महिला जिन्हें सरकार की ओर से पेंशन, स्कॉलरशिप या अन्य माध्यम से 1500 रुपये से अधिक मासिक या 18,000 से ज्यादा वार्षिक सहायता मिल रही है, वो इसके लिए पात्र नहीं है। इसके अलावा इनकम टैक्स भरने वाली महिला भी इसके लिए पात्र नहीं है। इस योजना का आवेदन फॉर्म आंगनबाड़ी केंद्रों, ब्लॉक ऑफिस, मोबाइल सेवा केंद्रों और जनसेवा केंद्रों पर उपलब्ध रहेगा। इसके लिए कोई शुल्क भी नहीं लिया जाएगा। योजना में किसी तरह का घोटाला ना हो, इसके लिए सरकार एक सोसाइटी बनाएगी। आवेदन करने के लिए महिला को आधार कार्ड और उससे लिंक मोबाइल नंबर होना अनिवार्य है। इसके अलावा खाता उस बैंक में होना चाहिए जिसमें DBT की सुविधा उपलब्ध हो। सरकार की यह योजना महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने पर जोर देगी।